Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, ये GS-2 Lecture series का 56 नंबर लेक्चर है। आज हम लोग comparison of Indian constitution with other constitution के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके साथ ही हम लोग आज India और France के बीच में जो similarity और जो डिफरेंसेस हैं उसको भी पढ़ने वाले हैं। आशा है कि इससे पहले जो भी वीडियोज़ आए हैं उसको आप सब लोगों ने देख लिया है और उसके नोट्स भी बना लिए हैं। अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो जाइए GS-2 का playlist बना हुआ है उसको देखिए और उसके नो, नोट्स भी बना लीजिएगा। अगर ये सीरीज़ आपको अच्छा लग रहा है, आपको पसंद आ रहा है, एक परसेंट का भी ज्ञान हो रहा है और लग रहा है कि UPSC का सिलेबस सही तरीके से आगे बढ़ रहा है, तो इसको शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, कमेंट और लाइक जरूर कर दीजिएगा। <clears throat> आइए फ्रेंड शुरू करते हैं आज का लेक्चर। देखिए फ्रेंड, जो comparison of Indian constitution with other constitution है, इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के हिसाब से भारत को similarity और डिफरेंसेस के आधार पे हम लोग उसकी चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, क्या similarity है उस पर्टिकुलर कंट्री से और उसमें क्या डिफरेंसेस है। अभी जो स्टार्टिंग का जो ये लेक्चर होगा इसमें पहले Indian constitution के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए comparison of Indian constitution with other constitution की जहाँ तक बात है, ये एक टॉपिक है, आप देख लीजिएगा GS-2 में एक टॉपिक है, आपको इसके बारे में पूरा पढ़ना। तो मैं जो मेन मेन जो कंट्री है उसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले जानते हैं कि ये constitution का जो इम्पोर्टेंस है वो क्या है, what is the importance of constitution. देखिए पहला है कि to ensure government operates efficiently and in fair and reasonable manner. मतलब गवर्नमेंट जो है वो सही तरीके से एफिशिएंटली, फेयर और रिस्पॉन्सिबल मैनर में ऑपरेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसके लिए constitution का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये इंश्योर करने के लिए। ठीक है, तो एक तो ये चीज़ हो गया। दूसरा ये होता है कि इसके जो मतलब ये जो काम है, ये इंश्योर करना कि ये गवर्नमेंट सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये बहुत तरीके से होता है, जिसमें जो तीन मेन तरीका है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। देखिए <clears throat> तीन तरीका क्या कौन कौन सा है। पहला है कि it holds the government to the law, मतलब गवर्नमेंट को जो है कानून और इसके हिसाब से एक तरीके से बांध के रखता है। ठीक है, ताकि गवर्नमेंट जो वो काम आसानी से कर सके। ठीक है, उसको उस बाध्यता होती है ना काम करने की कि कुछ काम जो है गवर्नमेंट को करना ही करना पड़ेगा जनता के वेलफेयर में, है ना। एक तो ये हो गया। दूसरा ये है कि it provides the distinction of the power so that no one part of the government in any more powerful than another. हाँ, कुछ ऐसे ये मतलब आ, क्या कहते हैं, डिस्टिंक्शन ऑफ पावर दे करके देती है गवर्नमेंट, मतलब इस तरीके से constitution कि उस गवर्नमेंट में कोई अगर आ, बहुत सारे मेंबर होते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं ना, तो वो ये मतलब बताना चाह रहा है कि एक दूसरे से ज़्यादा पावरफुल नहीं है। जो एक होगा एटमोस्ट वो वो जो है सबको हैंडल करेगा। कहने का मतलब ये हुआ कि गवर्नमेंट का कोई भी पार्ट एक से एक से बढ़कर नहीं दूसरा नहीं है, समझ गए, एक से बड़ा दूसरा नहीं है। मतलब इन द सेंस कि अगर आप ये कहें कि जुडिशरी सबसे बड़ी है तो नहीं, ऐसा भी नहीं है। अगर आप कहिएगा कि गवर्नमेंट का अगर पार्ट की बात करें, आप कहिएगा कि पर्टिकुलर ए डिपार्टमेंट बड़ी है, बी डिपार्टमेंट छोटी है, नहीं, ऐसा नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि कोई डिपार्टमेंट बड़ा है कोई डिपार्टमेंट छोटा है, ठीक है। तो इस तरीके से डिस्टिंक्शन ऑफ पावर दिया गया, सबके अपने अपने पावर डिसाइड कर दिए गए हैं, ठीक है, समझ गए इस चीज़ को। चलिए, सेपरेशन ऑफ पावर का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो वही वही चीज़ एक तरीके से आप समझिए। अगला इसमें आता है कि it provides a series of checks and balances. Checks and balance जो ये प्रोवाइड कराता है, so that when laws are made और अमेंडेड, जब भी लॉ बनाए जाए या अमेंड किया जाए, government follow the correct procedure to pass the bill. Bill को पास करने के लिए गवर्नमेंट क्या करे, सही से सही प्रोसीजर को फॉलो करे। ये तीन वे हैं, ठीक है। एक तो चेक एंड बैलेंस करता है, दूसरा लॉ में बाँध करके रखता है, और तीसरा डिस्टिंक्शन ऑफ पावर देता है, ठीक है, समझ गए होइएगा। बढ़ते हैं आगे। देखिए constitution ऑफ India के बारे में कुछ फैक्ट अगर हम देखें तो पहला हम देखते हैं कि ये अद्वितीय है, मतलब इनका जो कंटेंट्स है और जो स्पिरिट है वो अद्वितीय है, ऐसा दूसरे जगह पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। India that is Bharat is a union of states. क्या है? यूनियन ऑफ स्टेट है, है ना। उसके बाद में क्या है? इंडिपेंडेंट है, सोशलिस्ट है, सेक्युलर है, डेमोक्रेटिक है, रिपब्लिक है, है ना, और पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है। यहाँ पे स्वतंत्र हो गया, सोशलिस्ट हो गया, है ना, समाजवादी, सेक्युलर हो गया, धर्मनिरपेक्ष हो गया, डेमोक्रेटिक मतलब हाँ गणतंत्र हो गया, और रिपब्लिक गणतंत्र हो गया। डेमोक्रेटिक का मतलब क्या होता है बताइए? हाँ, डेमोक्रेटिक का मतलब क्या होता है जरा बताइए कमेंट बॉक्स में। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है। तो इसे वर्ड याद रखिएगा, independent, socialist, secular, democratic republic with parliamentary system of government, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट इसमें आता है कि the republic is govern in terms of the constitution of India. Constitution of India के टर्म में ये जो रिपब्लिक जो है वो गवर्न होता है, जिसको अब एक्सेप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और साथ में ही ये फोर्स में कब आता है? 26 जनवरी 1950। अब आप लोग ये बताइए कि 26 जनवरी ही क्यों चुना गया, ठीक है, इसका पर्टिकुलर रीजन है, इस रीजन को बताइए कमेंट बॉक्स में। चलिए आगे, the constitution offer for a parliamentary form of government which is federal in structure with certain unitary characteristic. हाँ, हमारे यहाँ क्या है, फेडरल स्ट्रक्चर है और यूनिटरी कुछ जो है यूनिटरी कैरेक्टरिस्टिक है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तो ये सब पॉइंट को आप लोग नोट डाउन कर लिया। हाँ, प्लीज़ मैं फिर से आप लोगों को कह रहा हूँ, वीडियो को पॉज करके नोट बनाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि एग्जाम में, एग्जाम से पहले और मतलब इस, इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद वही आपका दोस्त है जिसको आप देख करके पढ़ोगे, ठीक है। तो वो ज़रूर बना लीजिएगा नोट्स। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला पॉइंट इसमें आता है the constitutional head of executive of the union is president. किसको बनाया गया है? प्रेसिडेंट को एग्जीक्यूटिव हेड बनाया गया। अगर आप आर्टिकल 79 की बात करें constitution ऑफ India के, तो council of the parliament of the union consist of president and two houses, that is council of state that is Rajya Sabha और house of the people that is Lok Sabha. समझ में आए? और पार्लियामेंट के तीन पार्ट मैंने बताया था ना पहले पिछले लेक्चर में, प्रेसिडेंट, लोकसभा एंड राज्यसभा। तो इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा, यही चीज़ में कहा गया आर्टिकल 79 में, ठीक है। अगला इसमें जो पॉइंट कहते हैं वो कहते हैं कि आर्टिकल 74 ऑफ 1 जो है उसमें क्या है, जो the constitution provides that there shall be council of ministers with the prime minister as its head of, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होंगे, उसके हेड होंगे प्राइम मिनिस्टर, और वही जो है हेल्प करेगा, एडवाइस देगा प्रेसिडेंट को ताकि वो अ, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को चूज कर सके, है ना, समझ गए। Who shall exercise his or her function in the accordance with the advice, और एडवाइस के हिसाब से जो है वो अपने फंक्शन को कंप्लीट करेंगे, ठीक है, समझ गए। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का चुनाव कौन करेगा? प्रेसिडेंट करेगा। किसके अम, क्या कहते हैं, किससे मदद लेगा? एडवाइस, हेल्प और एडवाइस किससे लेगा? प्राइम मिनिस्टर से, ठीक है। चलिए समझ में आ गया। चलिए उसके बाद the real executive power is vested in council of minister. Council of minister के पास में रियल एग्जीक्यूटिव पावर होता है, उसके साथ ही उसका जो हेड होता है वो कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होता है, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को ये सब चीज़ आप लोगों को पहले पता होगा, लेकिन मैंने इसलिए बताया है क्या कि एक, एक स्टार्ट मिल जाए आप लोगों को सही से समझने में, ठीक है। तो ये भारत की विशेषता है, भारत के constitution की विशेषता है जिसको आपने समझा है। अब हम लोग देखते हैं India और फ्रांस में क्या similarity है और क्या डिसिमिलरिटी है, यानी कि डिफरेंसेस है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए इस तरीके से आप ना एक ब्लॉक बना लीजिएगा जिसमें पेज पे एक साइड में इस इतना स्पेस खाली छोड़िएगा और बीच से स्पेस लेकर के इधर similarity लिखिएगा और यहाँ डिसिमिलरिटी लिखिएगा और ऊपर से नीचे लिखना शुरू कर दीजिएगा। मैं एक एक करके बता चलता हूँ। चलते देखिए पहले मैं देखते हैं India वर्सेस फ्रांस में। अगर India वर्सेस फ्रांस की बात करें तो similarity में पहला आएगा रिटन constitution. देखिए दोनों ही कंट्री के पास में क्या है, रिटन constitution है, ठीक है। France has changed its constitution quite often due to the instabilities. Currently it is fifth constitution. वहाँ पे पांचवा constitution है, वो कई बार अपने constitution को चेंज कर चुके हैं क्योंकि वहाँ पे सरकार जो है अस्थिर होती है कई बार, ठीक है। उसके बाद में दूसरी पॉइंट अगर इस पर बात करें, similarity की ही बात अभी हम कर रहे हैं। similarity में टाइप ऑफ गवर्नमेंट की जहाँ तक बात करें तो दोनों कंट्री में जो है इलेक्टेड हेड ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है, है, ठीक है ना। जो मतलब इस रिस्पेक्टिव टर्म्स के लिए क्या है, इलेक्टेड, इलेक्टेड हेड होते हैं, मतलब जो हेड होंगे कंट्री के वो क्या होंगे, इलेक्टेड होंगे, है ना, चुनाव के द्वारा घोषित किए जाएंगे। अगला होगा अमेंडमेंट प्रोसेस की जहाँ तक बात है, similarity में ही चल रहा है अभी है, ठीक है। देखिए similarity में अमेंडमेंट प्रोसेस की जहाँ तक बात होगी, French consist Constitution can amended with 60% majority similar to the India process of amendment. Bharat में भी अमेंडमेंट का प्रोसीजर कैसा है, है ना, टू बाई थर्ड से होता है, है ना, देखते हैं मेजोरिटी मांगी जाती है, तो उस तरीके से इन, जैसे India में मेजोरिटी होती है उस तरीके से वहाँ भी 60% जो है मेजोरिटी चाहिए ही चाहिए कोई भी अमेंडमेंट करने के लिए। भारत भी रिपब्लिक है, दोनों जो है, और फ्रांस भी रिपब्लिक है, तो दोनों कंट्री क्या हो गया, रिपब्लिक है, और वहाँ दोनों पे क्या है, इलेक्टेड हेड ऑफ स्टेट होते हैं। अगर आइडियल्स की बात करें तो India ने उनसे बहुत कुछ बोरो किया है, जिसमें मेन जो आता है वो लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी है, ठीक है। इस, इसके साथ ही प्रियम्बल में आप देखिएगा ये सब वर्ड जो है वो लिखा गया है, और French constitution का जो यही वर्ड है भारत ने क्या किया है, अडॉप्ट किया है, ठीक है, लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी, ठीक है। चलिए इमरजेंसी प्रोविजन की अगर बात करें तो दोनों नेशन के पास में जो है क्या कहते हैं, ये इमरजेंसी प्रोविजन है, ठीक है, पावर ऑफ इमरजेंसी जो है दोनों नेशन जो है यूज़ करती है। चलिए अगर डिफरेंसेस की जहाँ तक बात है, ये similarity खत्म हो गया यहाँ पे, ठीक है। डिफरेंसेस की जहाँ तक बात है, दूसरे कॉलम में आप इसको लिखिएगा तो पहला आता है पॉलिटिकल मॉडल। देखिए भारत का पॉलिटिकल मॉडल और वहाँ का पॉलिटिकल मॉडल थोड़ा सा अंतर है। फ्रांस जो है, France has adopted a semi presidential system. वहाँ पे क्या है, सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, मतलब क्या हो गया, प्रेसिडेंट जो है मोर पावर, प्रेसिडेंट के पास मोर पावर है, है प्राइम मिनिस्टर की तुलना में, ठीक है। जबकि India में क्या है, India में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है और यहाँ पे ज़्यादा पावर किसको है, प्राइम मिनिस्टर को है, ठीक है। चलिए उसके आगे अगर दूसरी पॉइंट की बात करें तो टेन्योर जो होता है हेड ऑफ गवर्नमेंट का वो डिफरेंट डिफरेंट है। भारत में भारतीय प्राइम मिनिस्टर का जो टेन्योर है वो पाँच साल का है और फ्रांस में जो है French प्रेसिडेंट जो होता है वो सात साल के लिए बनता है, ठीक है, समझ गए। फिर हो गया फिलोसफिकल एस्पेक्ट की जहाँ तक बात होती है तो यहाँ पे कोई प्रोविजन नहीं है, ठीक है। प्रोसीजरल जो procedure established by the law होता है ना, या फिर due process of the law होता है, इस तरीके का जो कुछ चीज़ नहीं है कहाँ पे, फ्रांस के constitution में, लेकिन India में ये चीज़ है, ठीक है, समझ गए। बढ़ते हैं आगे, क्या है India में, प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ और due process of due process of law का कॉन्सेप्ट, ठीक है, ये फिलोसफिकल एस्पेक्ट है India, Indian constitution का। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसमें एक चीज़ और कहते हैं कि France adopted complete separation from of state from the religion, ठीक है, रिलीजन से बिल्कुल सेपरेट होते हैं वो, जबकि India में कैसा है, प्रिंसिपल डिस्टेंस है, ठीक है, कंप्लीट सेपरेशन नहीं है हमारे यहाँ, ठीक है, साथ लेकर के चलना, हमारा सेकुलरिज्म का सिद्धांत है थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है। आप जा करके पढ़िएगा प्रियम्बल वाला चैप्टर जो है उसको थोड़ा ठीक से पढ़िएगा आज लक्ष्मीकांत से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर France operates on a unitary model rather than federalism as India. हाँ देखिए फ्रांस में क्या है, यूनिटरी मॉडल है, भारत क्या है, फेडरेशन है, है ना, फेडरल फेडरलिज्म है ना India में, तो वही चीज़ कह रहा है, वहाँ पे यूनिटरी है, यहाँ पे फेडरलिज्म है, ठीक है। चलिए जुडिशरी सेटअप का मतलब क्या हो गया, जुडिशरी सेटअप का मतलब ये हो गया कि जुडिशरी का सेटअप कैसा है उसके बारे में बात हो रही है। देखिए यहाँ पे कहते हैं कि फ्रांस में कोई रोल नहीं है जुडिशरी का, election in India, sorry India में कोई कोई रोल नहीं है उसका। India there is no role of the judiciary in conducting election in India, whereas in France the judiciary plays an important role. ठीक है, वहाँ पे जुडिशरी क्या है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। उसके साथ ही फ्रेंच कोर्ट जो होती है सो वो दो पार्ट में डिवाइडेड होती है, पहला होता है जुडिशियल कोर्ट और दूसरा होता है एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट। लेकिन India में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ऐसा कोई स्ट्रक्चर नहीं है। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही था, बस छोटा सा लेक्चर बना रहा हूँ थोड़ा, ठीक है। आप लोग बस ख्याल रखिए और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो like share comment and subscribe करना मत भूलिएगा। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और फेसबुक को भी पेज पे आप जा करके लाइक कर सकते हैं, ठीक है, फेसबुक पेज भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो बस आज के लेक्चर में इतना ही, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, जो कुछ नहीं समझ में आएगा कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, tata bye bye, take care, जय हिंद।